नमस्कार। इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के इस विशेष कार्यक्रम में मैं बस्ती से Dr.anil Srivastava अपने सभी सुनने वाले साथियों के बीच एक बार फिर आज हम चर्चा कर रहे हैं इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के विशेष औषधियों के क्रम में यस फाइव की। यस फाइव एक बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि है इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के औषधि क्षेत्र में। हम अगर चर्चा करें, इस समय मकवाना भगवान जी लाइन पर आ चुके हैं और अरुण कुमार श्रीवास्तव जी भी इस समय लाइन पर हैं। प्रकाश वार्डे जी, आपका प्रणाम। अगर मैं सी फाइव के क्रियाकलापों की बात करूं तो सबसे पहले मैं आपसे चर्चा कर लूं कि यह हमने आपको सी वन, when one और सी फाइव इन तीन औषधियों के बारे में बहुत डिटेल में चर्चा मैंने की थी और मैंने आपसे ये भी वादा किया था कि मैं आपके बीच यस फाइव और यस वन की चर्चा भी करूंगा। तो आज उसी क्रम में मैं आपके बीच यस फाइव को लेकर के आया हूं। वीना वोरा जी, आप आ चुकी हैं लाइन पर, बहुत बहुत धन्यवाद। अखंड प्रताप जी, आप भी लाइन पर हैं, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। यस फाइव में नौ पौधों का मिश्रण किया गया है, जिसमें Berberis vulgaris, Cochlearia officinalis, Hydrastis canadensis, Matricaria chamomilla, Nasturtium officinalis, Sacrophloria nodosa, Smilax medica, Tussilago farfara और वेरोनिका ऑफिसिनेलिस। ये नौ पौधे जो यस फाइव में डाले गए हैं मैटी जी के द्वारा, इसमें वशिष्ठ मेश्रम जी हैं, आपका भी नमस्कार है। प्रवीण शर्मा जी नमस्कार। ये जो नौ पौधे यस फाइव में मैटी जी ने डाला, मैटी जी को इन पौधों की खासियत बहुत ही ज़्यादा गंभीरता से पता थी। उन्होंने बहुत गहराई तक जाकर के इन पौधों के गुणों और लक्षणों पर बहुत अच्छा सर्वेक्षण किया होगा। इन पौधों के गुणों को बहुत नज़दीक से परखा होगा, क्योंकि हैनीमैन जी के बहुत करीब थे तो स्वाभाविक है कि ये पौधे जो पहले थे वो आज भी हैं, पौधों में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। पौधों के गुणों को अलग-अलग चिकित्सा पद्धतियों ने अपने-अपने ढंग से अपनाया। यही पौधे विभिन्न चिकित्सा पद्धतियों में विभिन्न तरीके से अपनाए जाते हैं। मैटी जी ने भी 115 पौधों को लेकर के उन पौधों को अलग-अलग ग्रुप में रख करके अलग-अलग औषधियों का निर्माण किया। कुछ लोग जो हमारे पुराने साथी हैं उनका ये कहना है कि विभिन्न पौधों को आपस में मिला देना ही कॉम्प्लेक्स कहलाता है। इस नाते इसका नाम कॉम्प्लेक्स Electrohomoeopathy जर्मनी में दवा बनाने वालों ने इसको स्वीकार किया, जबकि यह सिद्धांत बिल्कुल गलत है। तो इसका मतलब कि आयुर्वेद में, यूनानी में, एलोपैथ में विभिन्न पौधों को या विभिन्न कंपाउंड्स को मिला करके अनेक औषधियां बनाई जाती हैं, तो वो भी कॉम्प्लेक्स पैथी कहलानी चाहिए? बिल्कुल नहीं, क्योंकि हर पैथी का एक अपना अपना सिद्धांत है, अपनी अपनी दवाओं के बनाने का अपना अपना तरीका है, और फिर उन दवाओं का जो एक्सट्रैक्ट है उसके कार्य करने का भी अपना तरीका है। ठीक उसी तरीके से जैसे मैंने आपसे चर्चा किया था कि हमारी Electrohomoeopathy के जितने भी पौधे हैं, ये सारे पौधों में जो पाए जाने वाले एंजाइम्स हैं, ये एंजाइम्स जैसे यस फाइव में जो ये नौ पौधे पड़े हैं, जिन पौधों की चर्चा मैंने आपसे की, ये नौ पौधे के जो एंजाइम्स हैं इनकी प्रकृति समान है। मैटी जी के दिमाग की दाद देनी पड़ेगी, उन्होंने समान प्रकृति वाले, समान गुण वाले पौधों को, जैसे तुलसीगो फेरेरा और वे, वेरोनिका ऑफिसिनैलिस, इन दोनों में किसी सड़े जिद्दी घाव को ठीक करने का बहुत प्रबल गुण पाया जाता है। बर्बेरिस बल्गेरिस में, कॉकलेरिया ऑफिसिनैलिस में, इनमें लीवर के कोशिकाओं को ठीक करने का गुण पाया जाता है। हाइड्रेस्टिस कैनाडेंसिस में और मैट्रिकेरिया कैमोमिला में और नेस्ट्रियम ऑफिसिनैलिस में ये शरीर में रक्त के संचार को ठीक बनाए रखने का कार्य करती हैं। तो इस तरीके मैटी ने गुणों के आधार पर पौधों का आपस में मिलान किया, और यही कारण है कि Electrohomoeopathy की एक एक औषधियां अपने आप में एक बहुत ही ज़्यादा अद्वितीय हैं।
जिनका हम वर्णन अपने शब्दों में नहीं कर सकते, केवल अनुभव में कर सकते हैं। अगर हम एस फाइव की क्रियाशीलता को देखें तो आमतौर से एस फाइव लीवर की औषधि बताई जाती है, जो प्रयोगों के तौर पे आई है। लीवर के जो टिश्यू होते हैं, हिपेटोसाइट्स, इस पर इनका बहुत अच्छा कार्य है। और मोटर नर्व पर, मोटर पार्ट पर जो हमारे स्पाइनल नर्व में के पार्ट पर, और डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ साथ ये एंटी बाइविलस यानी पित्तनाशक, हेल्कोप्लास्टी घाव भरने वाली दवा, हेल्कोप्लास्टी घाव भरने वाली दवा, इमोलिएंट मुलायम करने वाली, हमारी त्वचा को मुलायम प्रदान, मुलायमता प्रदान करना, न्यूट्रेटिव है ये, एंटी गैंग गैंग्रियोनिक ग्रेगिनार्ड, जैसे जो लोग ग्रेगिनाल की बात करते हैं, ग्रेगिनाल फोर्ड की, संभवतः उनके में भी एस फाइव का मिश्रण होना चाहिए। हालांकि उन्होंने अभी तक अपने कंपाउंड को बताया नहीं है, लेकिन मैं अंदाज़ा लगाता हूं कि संभवतः चूंकि ये मैटी जी के ज़माने से और हम लोगों के प्रयोग से, हम लोगों के अनुभव से ये एंटी गैंग्रियनिक मानी गई है, तो हम ये मान लेते हैं कि ये दर्दनाशक बहुत अच्छी दवा है। ये एंटी लेथेटिक्स है, जिसे हम पथरी नाशक या स्टोन गलाने वाली या स्टोन का नाश करने वाली या स्टोन पर कार्य करने वाली दवा भी कह सकते हैं। ये एंटी ट्यूबरक्लोसिस काम करती है। टीबी के पेशेंट में जो कोशिकाओं का, ऊतकों का क्षय होता है लंग्स में और लीवर पर, पैंक्रियाज पर, जिन कोशिकाओं का क्षय होता है उसमें एस फाइव का रोल बहुत अच्छा देखा गया है। ये एंटी कैंसर का कार्य करती है। जो दवाएं कार्य नहीं कर पाती हैं वो कोशिकाओं के क्षत को दूर करने के लिए ऐसी दशा में ये एंटी कैंसर भी मानी जाती है। एंटी रूमेटिज्म, गांठों के जोड़ों में दर्द में इसका बहुत अच्छा रोल है। डॉक्टर राजेंद्र सिंह राठौर जी और सेगल विजय जी इस समय लाइन पर हैं। टिकेश्वर बारगे जी हैं, धर्मवीर डॉक्टर शिव नारायण कुमार जी भी लाइन पर हैं, शिव नारायण कुमार, महेंद्र कुमार शर्मा जी लाइन पर हैं। आप सबका स्वागत है। पवन शर्मा जी भी लाइन पर हैं और आप लगभग 40 लोग इस समय ऑनलाइन हमारे इस क्लास को सुन रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत आभार है।
हमारे शरीर में अगर कोई ऐसा घाव हो जाता है जो बहुत ही दुर्गंधपूर्ण हो गया है, जो बहुत गल रहा है, सड़ रहा है, वहाँ पे एस फाइव के प्रयोग से, एस फाइव को जो हम एस वन के साथ और जी के साथ मिला के देते हैं तो इसका बहुत अच्छा प्रभाव हमारे उन अंगों पर पड़ता है जहाँ पर घाव बहुत गंभीर हो चुका है। हमारे लीवर की कोशिकाएं जो हिपेटोसाइट्स होती हैं उनके क्षति में, यानी हिपेटोसाइटिस, इसको हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी में भी इसका बहुत अच्छा रोल देखा गया है। अपच में, यानी जब हमको कब्जियत हो जाए, भूख ना लग रही हो, भूख मर गई हो, या लीवर हमारा ठीक से काम ना कर रहा हो, हमारी पेशाब पीली होने लगी हो, हमारा आंखें हमारी पीली हो रही हो, हमको जॉन्डिस के लक्षण दिखाई पड़ रहे हो, तो ऐसी दशा में हम एस फाइव को जब एस वन के साथ प्रयोग करते हैं तो बहुत अच्छा इसका प्रभाव हमको दिखाई पड़ता है। ग्वाइटर में, घेंघे रोग में या ब्लाइंड पाइल्स में, सियाटिका में, सियाटिका में मैंने इसका रोल आपको बताया, जब मैं सियाटिका बता रहा था तो उसमें मैंने एस फाइव की चर्चा आपसे की थी। आमतौर से एस फाइव फोड़े और फुंसी के जो घाव नहीं भरते हैं, बार बार खुजली होती रहती है, वहां भी एस फाइव का रोल बहुत अच्छी तरीके से दिखाई पड़ता है। हम ये मान के चल सकते हैं कि एस फाइव वास्तव में शरीर में लीवर की दवा के साथ साथ लीवर के तो हर फंक्शन में इसका रोल है। अब लीवर एक ऐसा अंग है जो हमारे शरीर में ब्लड भी बनाता है, शरीर में ग्लाई ग्लूकोज का नियंत्रण भी करता है, तो और ग्लूकोज के नियंत्रण के साथ ऊर्जा का नियंत्रण करना, अमोनिया या नाइट्रोजनस पदार्थों को बाहर भी निकालना, लीवर के बहुत मल्टी फंक्शन है जो मैं आपसे लीवर के फंक्शन के समय चर्चा कर चुका हूं, और एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के जानकार साथी इस पर बहुत ज़्यादा गंभीर होंगे और वो समझ रहे होंगे कि लीवर के फंक्शन के साथ साथ कौन सी क्रियाएं यहाँ पर और भी देखी जा सकती हैं। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि लीवर के फंक्शन के साथ साथ ये हमारे स्टमक के आसपास लगे सारे अंगों पर एस फाइव का बहुत अच्छा प्रभाव है। चूंकि ब्लड सर्कुलेशन में ये प्रॉपर वे में बनाती है, इस नाते जब एस फाइव को हम बी के साथ प्रयोग करते हैं तो अच्छे से अच्छा चोट या सूजन या शोथ या रुका हुआ ब्लड जहां पर सूजन आ चुकी है वहां से ब्लड को हटाता है और तत्काल ब्लड का फ्लो सामान्य करता है और दर्द को ये दूर करता है।
अभी एक चर्चा हो रही थी, मैं ग्रुप देख रहा था तो ग्रुप में हमारे एक साथी बीके धाकर जी ने लगभग 27 पुस्तकों का कलेक्शन एक साथ भेजा। हमारे कई साथियों ने उस पर विभिन्न प्रकार की टिप्पणी की। तो संयोगवश मैंने भी उसको खोल के देखा तो मैंने देखा कि उस संत, उन सभी ट्वेंटी सेवेंथ बुक के जो राइटर्स हैं या जो आथर्स हैं, उन्होंने अपने नाम के आगे या तो एमडीएच या एम बी एम एस लिखा है और कुछ लोगों ने तो केवल अपना सिर्फ नाम तक दिया है, आगे कोई डिग्री भी नहीं लिखी है। तो मैंने एक छोटा सा कमेंट किया कि आप अपनी शैक्षिक योग्यता आप लोगों ने नहीं लिखी। दरअसल किताब लिखना ये मायने नहीं रखता, किताब को लिखते समय आप कितने गंभीर हैं और आपकी उसके उस विषय के प्रति कितनी गंभीरता आपकी है, ये मायने रखता है। लेकिन जब आप किताब लिखते हैं तो अगर आप उस किताब के लिखने की कला सिर्फ नकल की प्रोसेस है, क्योंकि मैंने कई किताबों, जितनी किताबें 27 किताबों को तो इन्हें दिखाया, और अगर आप देख रहे हो तो मेरे इस कमरे में पीछे बहुत सी किताबें आपको दिख रही होंगी, दूर से मैं आपको दिखा रहा हूं, सब लाइन से किताबें लगी हुई हैं। लगभग 50 से 60 लेखकों की किताबें तो मेरे कलेक्शन में हैं और मैंने सभी का बहुत अध्ययन किया। मुझे एक ही बात दिखाई पड़ी कि हर लेखक ने एक दूसरे की दवाइयों को ऊपर नीचे क्रम में और एक दूसरे की भाषा को प्रयोग किया है। उन्होंने अपने डिस्क्रिप्शन को कहीं पर लिया नहीं है। कुछ लोगों ने क्या किया कि उसको बहुत थोड़ा सा शॉर्ट कर दिया, लेकिन वास्तव में जो Electrohomeopathy में होना चाहिए था, जिससे प्रैक्टिशनर्स बनाए जाने चाहिए थे, हालांकि कुछ लोग ये कहते हैं कि Dr.anil Srivastava को सोशल मीडिया पे कुछ ना कुछ कहने का एक नशा या जुनून हो गया है। चलिए मैं यही मान लेता हूं कि Electrohomeopathy में मुझे कुछ ना कुछ कहने का एक नशा आ गया है। हर व्यक्ति को अपना अपना नशा होता है। मुझे Electrohomeopathy में आपसे बात करने, आपसे कुछ शेयर करने का एक नशा है, और इस नशा का परिणाम, जो लोग मुझे नशेड़ी कह रहे हैं Electrohomeopathy में कि सोशल मीडिया पे आने का इनको नशा है, वो इसका परिणाम तो देखें कि मेरे 35 मिनट थे, 40 मिनट के या 30 मिनट के क्लास में टिप्पणी करने वाले लोग कितने रहते हैं, और इसके बाद जब ये विभिन्न ग्रुपों में शेयर होता है तो उन ग्रुपों की टिप्पणियां और उन ग्रुपों की लाइक अगर जोड़ ली जाए, किसी ग्रुप में, जैसे हर ग्रुप में जो शेयर होता है और उस हमारे पर्सनल पर लाइक और टिप्पणी और फिर ग्रुपों में लाइक और टिप्पणी को जोड़ लें तो उनको रात में बुखार आने लगता है, उनको रात भर नींद नहीं आती है, जो हमारे अन्य आलोचक हैं। मैंने तो 5-6 आलोचकों के नाम आपको बताए, लेकिन कुछ छुपे आलोचक भी हैं जो अपना सामने नहीं आते, बैकडोर से दूसरों को प्रेरित करते हैं, जरा ये सवाल पूछ लो डॉक्टर अनिल से, जरा ये पूछ लो।
हमारे कल रात में एक साथी गोरखपुर से फ़ोन करके उन्होंने कहा कि मैं होम्योपैथी का फार्मासिस्ट रहा हूँ और मुझे Electrohomoeopathy में बड़ा शौक लगा है आपके लेक्चर को सुन के, तो मुझे कुछ बताइए। और लगभग 30 मिनट तक हमारी उनसे बातचीत हुई। अब उन्होंने मेरे बारे में क्या जाना मैं ये नहीं समझ पाया, लेकिन मेरे बातचीत के दौरान उन्होंने हमारे 3-4 आलोचकों का नाम ले लिया। कहा ये आपकी आलोचना करते हैं, ये आपकी आलोचना करते हैं, और संभवतः ये आलोचना इसीलिए करते हैं कि इनका बिजनेस फ्लॉप होता है। तो मैं तो सिर्फ इतना कहता हूं कि जो लोग मेरी आलोचना करते हैं मैं उनका बिजनेस फ्लॉप नहीं करता। मैं तो आलोचनाओं के लिए ही जाना जाता हूं, क्योंकि मैं नए इलेक्ट्रोहोम्योपैथ, नए प्रैक्टिशनर बना रहा हूं। जैसे मैं आपको ये, मैं एक पुस्तक का पन्ना आपको दिखा दे रहा हूं, मैं इसको पढ़ने जा रहा हूं। इसमें लिखा हुआ है S two when one W E, फिर से सुन लीजिए, S two when one W E, और आगे लिखा है इन्होंने it is useful in skin disease, leprosy, inflammatory disease, hereditary disease etcetera. अब बताइए, क्या अगर मैं इन दवाओं को मिला करके इन रोगों के लिए इस्तेमाल करूं तो क्या ये रोग दूर होंगे? शरीर में इनके लक्षण दूर होंगे? एक जगह इन्होंने और लिखा S one A one and W E, और आगे लिखा it is useful in, uh, for mixed temperament person and thus makes lymph and blood stronger and reasonable for the sick of body. यानी एस वन और ए वन को इन्होंने मिक्स टेम्परामेंट में ले लिया। टेम्परामेंट की बात तो मैंने आपसे कहा था। अब जो लोग टेम्परामेंट और डाइल्यूशन की बात करते हैं, जो लोग पॉजिटिव और निगेटिव की बात करते हैं, तो मुझे बताएं ना कि एलोपैथी के चिकित्सा विज्ञान ने लगभग 10 लाख रोगों की डिफिनीशन दे रखी है, और उन 10 लाख रोगों में Electrohomoeopathy के ये लेखक या ये विद्वान कितने को पॉजिटिव और कितने को निगेटिव, अ, रोग बताते हैं और किस आधार पर बताते हैं। बुखार तो बुखार ही होगा ना। मैंने एक दिन इस बात को लेक्चर में और भी कहा था कि जब बुखार हमारे 98.6 फ़ारेनहाइट से आगे बढ़ेगा तो बुखार इंक्रीज ही तो करेगा, टेम्परेचर इंक्रीज ही तो करेगा। अब आप कहें मियादी बुखार निगेटिव है और मलेरिया बुखार पॉजिटिव है, आप कहें टाइफाइड निगेटिव है और अगर सर्दी खांसी जुकाम का बुखार हो गया पॉजिटिव है, इसका क्या मतलब है? क्यों आप पॉजिटिव और निगेटिव के डोज में हमको उलझा रहे हैं? अभी एक सज्जन ने कल फोन किया, बोले सर वो जो शरीर के 45 पॉइंट हैं आप उस पर विश्वास करते हैं ना? मैंने कहा कौन से 45 पॉइंट? उन्होंने कहा जो एक किताब में बना हुआ है, यहाँ पे ये पॉइंट है, यहाँ पे ये पॉइंट है, यहाँ पे ये पॉइंट है, इस पर ये दवा, इस पर ये दवा। तो मैंने कहा भैया वो जिसने लिखा है आप उसी से पूछ लो कि क्या इन इन अंगों पर, इन इन पॉइंट्स पे इन दवाओं का असर हो रहा है, और हो रहा है तो कि-, किस आधार पे हो रहा है।
इसी में ग्रुप में सज्जन ने लिखा कि कहाँ कहाँ की औषधियाँ अच्छी हैं तो एक सज्जन ने एक नामी गिरामी नाम लिया कानपुर का। तो मैंने उस पर कमेंट किया कि भाई ये फैक्ट्री कहाँ है? कानपुर में मैं सत्तावन साल से आ जा रहा हूँ, मेरी कर्मभूमि कानपुर रही है, आज मैं बस्ती में हूँ, लेकिन मैंने इस इलेक्ट्रोहोम्योपैथी की दवा बनाने वाली फैक्ट्री का कभी दर्शन नहीं किया। हाँ उसके एक कमरे में बोतलों में भरी हुई कुछ गोलियाँ ज़रूर दिखी, लेकिन वो गोली बनाता कौन है, कब बनी है, उसका प्रयोग कैसे करते हैं, उस पर व्याख्या कर वहाँ कोई नहीं दिखा। दिखे, रसीद काटने वाले दिखे, लेकिन बनाने वाले और इस, ये दवा कैसे काम करती, इसको कैसे देना है, इसको बताने वाले नहीं दिखे। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि जब इलेक्ट्रोहोम्योपैथी की मान्यता के लिए हम इतनी लंबी लड़ाई की कमर कस चुके हैं, तो इतनी लंबी लड़ाई की कमर कसने के लिए हम अपने जो हमारी सेना है, हमारी सेना आप ही तो हैं। अगर आपने मुझे अपना सेना नायक माना है, अभी मैं आपको ताज़ी रिपोर्ट बताऊं कि आज दोपहर में, अभी मैं परसों रविवार को मैंने आपसे चर्चा की थी कि मैं अयोध्या के दो डॉक्टरों के क्लिनिक पर पहुंचा और आज उसका असर ये है कि आज मुझे फैजाबाद और बाराबंकी के कुछ चिकित्सकों ने फ़ोन किया है कि सर अगले संडे को हम लोग एक जगह पे 10 से 20 लोग इकट्ठा होकर के आपका लेक्चर सुनना चाहते हैं, आपसे वार्ता करना चाहते हैं, आप हमको समय दें। बहुत अच्छा लगा और मैंने उनसे वादा भी किया है कि मैं अगले संडे को, मैं सैटरडे को इस बात को तय कर पाऊंगा कि मुझे संडे को वहाँ जाना है कि नहीं जाना है, मैं अपने टाइम शेड्यूल को देखते हुए। तो जब आपकी डिमांड बढ़ रही, क्यों बढ़ रही है? क्योंकि आपको लग रहा है कि इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में मैं आपको भटका नहीं रहा हूं, न मैं अहंकार कर रहा हूं, न मैं ये कह रहा हूं कि मुझे इलेक्ट्रोहोम्योपैथी का बड़ा ज्ञान है। मैं तो सिर्फ इतना कह रहा हूं कि मैंने इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में पिछले 36 वर्षों में यह सीखा है और मैं इस सीख वाले अनुभव को आप तक शेयर कर रहा हूं। और शेयर इसलिए कर रहा हूं कि आप में इस अनुभव को स्वयं अपनाएं और अपना करके हमको उसका परिणाम बताइए। अगर मैं कहीं गलत हूं, अगर आप ये कहते हैं सर आपका ये फार्मूला इसमें काम नहीं कर रहा है, तो मैं उस पर पुनर्विचार भी करता हूं और सोचता हूं कि क्या दवा लिखने में या दवा के डोज में तो कहीं गलती नहीं हुई। और फिर मैं आपसे सवाल करता हूं कि आपने दवा कैसे बनाया। जैसे कल मैं परसों जहां पर मैं था वहां पे हमारे डॉक्टर्स कंफ्यूज थे। कंफ्यूज इसलिए थे कि जो मैं 450 एम एल आपको बनाने का प्रोसेस बताता हूं और उसमें रोगियों को देने के लिए बताता हूं, यानी जो फार्मूले मैं आपके व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे या आपके फ़ोन कॉल से बताता हूं कि आप रोगी को 30-30 बूंद दिन में 4 बार, मैं इतने लिखता हूं। और मेरी इस बुक में भी आपको हर रोग में ये मिलेगा कि इतने इतने बूंद 5 बार, 3 बार, 2 बार, 1 बार। लेकिन उससे पहले मैंने व्याख्या कर दिया है कि हम रोगी को जो फार्मूला बताने जा, जो आपको फार्मूला बताने जा रहे हैं वो किस आधार पे आप देंगे। यानी पहले आप 30 एम एल ओरिजिनल स्पेसिफिकेशन से आप 450 एम एल में 5 एम एल डाल करके मिला लेंगे। तो 450 में जब आप 5 एम एल डालते हैं तो 450 वो नहीं रह जाता है, वो 445 रह जाता है, क्योंकि 5 एम एल तो आप दवा मिला रहे हैं।
अब आप उसको जब बनाते हैं फिर वहाँ से आप रोगी के लिए लेते हैं। तो जो कन्फ्यूज़न था हमारे साथियों का, कन्फ्यूज़न ये था कि इनके पास जो डी थ्री की मेडिसिन थी ये उससे 450 एम एल बना रहे थे, जबकि वो वास्तव में वो 450 एम एल से निकाल करके इनको भेजी गई थी जिन कंपनियों ने इनको दवा दिया था। कंपनी का नाम लेना यहाँ ठीक नहीं है, मैं किसी को प्रमोट या डिमोट करने का आदी नहीं हूँ। तो जब मैंने इनको चेक किया, मैंने कहा ये आप सीधे रोगी को देंगे तभी इसका लाभ अच्छा दिखेगा। अगर आप इस इसे एम एल निकाल के 450 एम एल बनाएंगे तो उसका लाभ तात्कालिक नहीं दिखेगा और ना ही उसके लाभ की कोई गारंटी मैं दे सकता हूं। तो इनको अपनी गलती का एहसास हुआ। मैंने कहा ये वही 450 एम एल से निकाल करके आपको पैक करके दिया जा रहा है, आप इसको नहीं, जैसे हमारे विक्रमगंज के हमारे साथी मेडिसिन बनाने वाले अशोक जी, वो क्रूड देते हैं, उनके क्रूड से दवा बनाई जा सकती है D one, D two, D three अगर आप बनाने में सक्षम हो तो। लेकिन मैंने अशोक जी को भी सलाह दी और आज भी मैं इस वीडियो के माध्यम से उनसे सलाह दूंगा कि आप क्रूड देना बंद कर दीजिए, आप सीधे डी थ्री ही हमारे साथियों को दीजिए, जिससे उनको प्रैक्टिस में चार चांद लगे। क्रूड को देने में आप डॉक्टर आप आप क्रूड को किस तरह बनाना चाहते हैं और वो डॉक्टर उस क्रूड को किस तरह बनाता है, दोनों में अंतर हो जाएगा और दोनों के परिणाम में अंतर हो जाएगा। लिहाजा मैं अशोक जी से भी इस बात का निवेदन करता हूँ, मैपको कंपनी से भी इस बात का निवेदन करता हूँ और रॉबिन्सन कंपनी से भी, अर्क कंपनी से भी, ग्रेविएट से भी, जीविट से भी, मैं सभी कंपनियों के दवा बनाने वाले साथियों से निवेदन करना चाहता हूं कि आप अपने चिकित्सकों के साथ पूरी वफादारी बरतिए। मैं यहाँ पर किसी एक विशेष का नाम नहीं ले रहा हूं, मैंने सबका नाम ले लिया जि, जितने लोग मुझसे संपर्क करते हैं या जितने लोग सैंपल मेरे पास भेजते हैं। अभी हिसार से हमारे एक चाहने वाले साथी हैं, डॉक्टर भरद्वाज जी हैं हिसार से, वो भी बहुत अच्छी दवा बनाते हैं। उन्होंने हमको पूरा एक किट सैंपल का दिया और मैंने उसको विभिन्न रोगियों पे चेक किया, उनकी दवाओं का असर भी बहुत अच्छा है और उन्होंने वही बनाया जो 450 एम एल में था और उन्होंने बना करके और हमको भेजा कि सर मैंने इसको स्वयं बनाया है, ज़रा आप इसको चेक करें। तो बहुत अच्छे अच्छे लोग दवा बनाने में निकल रहे हैं, उनकी दवाइयाँ अच्छी अच्छे परिणाम भी दे रही हैं। तो मैं बार बार ये निवेदन करूंगा दवा बनाने वाले सभी साथियों से कि आप कृपया अपने ग्राहक के साथ पूरी वफादारी, पूरी ईमानदारी बरतें, क्योंकि ये आपके अंग हैं। अगर आप एक बार दो बार इनको दवा दे करके इनसे नमस्कार करना चाहते हैं तो ये आप अच्छा नहीं कर रहे हैं। कृपया आप मेडिसिन की क्वालिटी को मेंटेन करिए और अपने अधिक से अधिक प्रैक्टिशनर्स को अपनी ओर आकर्षित करिए। इससे आपको भी लाभ होगा और प्रैक्टिशनर्स भी आपका चहेता बनेगा और प्रैक्टिशनर्स के साथ उसकी प्रैक्टिस में चार चांद लगेंगे। आज तक के लिए बस इतना ही। कल हम आपसे यशवंत पर फिर बात करेंगे। तब तक के लिए अपने प्यारे दोस्त Dr.anil Srivastava को इजाज़त दीजिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, शुभ रात्रि।